जय हिंद दोस्तों, Bihar SSC inter level exam 2024 के लिए ये जो ज्ञान बिंदु GS एकेडमी का नया बुक है, इससे साथियों आज हम लोग सेट नंबर तीन का डिस्कशन करेंगे। इससे पहले आपका दो सेट कंप्लीट हो चुका है, तो अगर आपने दोनों वीडियो को नहीं देखा है तो सबसे पहले जाकर दोनों सेट को कंप्लीट कीजिए। और साथियों इस बुक में टोटल पंद्रह मॉडल प्रैक्टिस सेट को दिया गया है, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो साथियों आप सभी डेली प्रैक्टिस सेट को अटेंड कीजिए। तो आज हम लोग सेट नंबर तीन का डिस्कशन करने वाले हैं, इसलिए आप लोग पूरा सेशन को ध्यानपूर्वक देखिए। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर दो से देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक में रीजनिंग दिया हुआ है और हम लोग केवल जीके, GS और Current Affairs के प्रश्नों को ही कवर करने वाले हैं। तो देखिए प्रश्न है, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अधिकतम कितने वर्ष की आयु तक पद धारण कर सकते हैं? बिल्कुल आपको सोच समझकर आंसर करना है। तो देखिए साथियों, संघ लोक सेवा आयोग का जो अध्यक्ष होता है अधिकतम पैंसठ वर्ष की आयु तक पद धारण कर सकता है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो ही बच्चे बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है पैंसठ वर्ष। अगला क्वेश्चन देखिए, आज़ादी से लेकर अब तक भारत में रुपये का अवमूल्यन कितनी बार किया गया है? चलिए क्वेश्चन नंबर चार के लिए आंसर कीजिए। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही जवाब है सी ऑप्शन तीन बार। पहली बार उन्नीस सौ उनचास में रुपये का अवमूल्यन किया गया था, दूसरी बार उन्नीस सौ छियासठ में और तीसरी बार उन्नीस सौ इक्यानवे में। डेट भी याद रखिएगा, पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में आथुर पान का पत्ता को भौगोलिक संकेत प्राप्त हुआ है, यह किस राज्य से संबंधित है? तो याद रखिएगा साथियों, आथुर पान का पत्ता जो है तमिलनाडु राज्य से संबंधित है, जिसको भौगोलिक संकेत प्राप्त हुआ है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन देखिए, नेपाल किस वर्ष एक संघीय लोकतांत्रिक गणराज्य बना था? चलिए बहुत ही शानदार लेवल का क्वेश्चन दिया हुआ है, आंसर कीजिए। नेपाल जो है किस वर्ष एक संघीय लोकतांत्रिक गणराज्य बना था? तो याद रखिएगा दो हज़ार आठ में। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेपाल की राजधानी कहाँ पर है? काठमांडू, और काठमांडू में ही सार्क का क्या है? हेडक्वार्टर है सार्क। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस प्रकार के उत्तोलक का यांत्रिक लाभ सदैव एक से बड़ा होता है? तो याद रखिएगा साथियों, ये है द्वितीय श्रेणी। निम्नलिखित में से कौन अचालक नहीं है?
तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सेलेनियम। ये अचालक नहीं है, जबकि रबड़, कागज, अब अभ्रक ये सभी क्या है? अचालक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए यहाँ पर इसका सही जवाब हो जाएगा सामुन, जो कि इटली दिया हुआ है, ये गलत है, यहाँ पे होना चाहिए था ईरान। चलिए आगे बढ़ते हैं। दाब का मात्रक क्या है? देखिए दाब का एक मात्रक होता है पास्कल। यहाँ पर दाब बराबर क्या होता है? बल बटे क्षेत्रफल। तो बल का होता है न्यूटन और क्षेत्रफल का होता है मीटर स्क्वायर। तो न्यूटन इस तरह से लिख सकते हैं, न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। तो जो कि यहाँ पे देखिए ए ऑप्शन में दिया गया है न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। आगे देखिए, दहन की क्रिया के लिए निम्नांकित में से कौन सा शर्त आवश्यक है? तो कौन सा शर्त आवश्यक है दहन की क्रिया के लिए? तो याद रखिएगा पदार्थ के ज्वलन ताप की प्राप्ति, ये आवश्यक है दहन की क्रिया के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? बिल्कुल इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। और साथियों जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, फटाफट से आप सभी सेशन को भी लाइक करें। तो देखिए मंत्री परिषद जो है सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। आगे देखिए, चीन की संसद कहलाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 के लिए आंसर कीजिए, चीन की संसद क्या कहलाती है? तो याद रखिएगा नेशनल पीपुल्स कांग्रेस, ये चीन की संसद का नाम है। डायट की बात करें, जापान देश की संसद का नाम है। कांग्रेस अमेरिका देश की संसद का नाम है और जातीय संसद बांग्लादेश की संसद का नाम है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी तरंगें निर्वात में भी संचरण कर सकती है? तो ये तरंग है विद्युत चुंबकीय तरंग, जो कि निर्वात में भी संचरण कर सकती है। अगला क्वेश्चन देखिए, मेंडलीव आवर्त नियम के अनुसार तत्व आवर्त सारणी में किस क्रम में व्यवस्थित थे? तो देखिए 28 के लिए आंसर हो जाएगा परमाणु भार के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित थे। किसके आवर्त सारणी में? तो मेंडलीव के आवर्त सारणी में। अगला क्वेश्चन देखिए, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन ने किन संस्थाओं की स्थापना की थी? और देखिए जितने भी आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं आप लोग साइड में कॉपी में लिखते चलिए, फिर सेशन के लास्ट में आपको कमेंट करके बताना है कि आज के सेट में आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं।
तो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन ने याद रखिएगा विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष संस्थाओं की स्थापना की थी। तो यहाँ पर सही जवाब है ए और बी दोनों। विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो वाशिंगटन डीसी में है। विश्व व्यापार संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? आप लोग कमेंट करके बताइए। राष्ट्रपति की पदावधि का उल्लेख किस अनुच्छेद में मिलता है? तो याद रखिएगा ये मिलता है अनुच्छेद छप्पन में। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है छप्पन। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया के बारे में किस आर्टिकल में बताया गया है? तो याद रखिएगा अनुच्छेद इकसठ में। और अनुच्छेद बहत्तर में क्या है? तो राष्ट्रपति के पास जो क्षमादान की शक्ति है वो आर्टिकल बहत्तर में बताया गया है। निम्नलिखित में से किसको अठारह सौ सत्तावन का प्रथम विद्रोह स्थल माना जाता है? तो ये माना जाता है उत्तर प्रदेश के मेरठ से। यहीं से 10 मई को याद रखिएगा, 10 मई से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत होती है। और इसका सिंबल पूछे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तो क्या था? तो याद रखिएगा कमल और चपाती या फिर कमल और रोटी। चलिए आगे देखिए, इसमें बताना है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तथा इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या-क्या है। तो 38 के लिए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पहले आपको प्रोटॉन बताना है। तो देखिए ऊपर में 80 है और नीचे क्या है, 35 है। तो ये हो जाएगा आपका प्रोटॉन की संख्या 35। फिर न्यूट्रॉन पूछा गया है तो न्यूट्रॉन हो जाएगा 45, 80 में 35 को माइनस कीजिए तो 45 हो जाएगा। और इलेक्ट्रॉन की संख्या भी हो जाएगा 35, यानी प्रोटॉन की संख्या बराबर होता है इलेक्ट्रॉन की संख्या, यानी प्रोटॉन भी 35 इलेक्ट्रॉन भी 35। तो ये भी 35 ये भी 35 और न्यूट्रॉन पूछे तो 80 में 35 को माइनस करेंगे तो 45, जो कि सी ऑप्शन में दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अशुद्धियों के कारण द्रव का क्वथनांक क्या होता है? तो याद रखिएगा बढ़ जाता है। चक्रवात के केंद्र में होता है। चलिए 40 के लिए आंसर कीजिए। और अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट हो तो आप लोग तुरंत कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चक्रवात के केंद्र में क्या होता है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब हो जाएगा निम्न वायुदाब क्षेत्र। याद रखिएगा चक्रवात के केंद्र में निम्न वायुदाब क्षेत्र होता है। आगे देखिए, भारत का राष्ट्रीय ध्वज कब अपनाया गया था?
चलिए क्वेश्चन नंबर बयालीस के लिए आंसर कीजिए। भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है इसे कब अपनाया गया था? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, 22 जुलाई 1947 को। और हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है इसका डिजाइन किसने तैयार किया था? तो ये भी नाम पूछा जाता है, पिंगली वेंकैया। किसने किया था? पिंगली वेंकैया। आगे देखिए, किस वर्ष महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे? तो याद रखिएगा ये लौटा था 9 जनवरी 1915 को। इसलिए प्रत्येक वर्ष 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। और 1917 में महात्मा गांधी ने भारत में पहला सत्याग्रह किया था, कहाँ पर? तो बिहार के चंपारण में। आगे देखिए, अर्थव्यवस्था में काले धन पर अंकुश लगाने के लिए 2016 में निम्नलिखित में से किस समिति का गठन किया गया था? तो याद रखिएगा साथियों, ये समिति है जस्टिस एम बी शाह समिति। अगला क्वेश्चन देखिए, डायनामाइट में मुख्य रूप से क्या होता है? तो साथियों डायनामाइट में मुख्य रूप से होता है ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन, जो कि बी ऑप्शन में दिया गया है, याद रखिएगा। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था आप लोग कमेंट करके बताइए, पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रयोगशाला उपकरणों के निर्माण में किस कांच का प्रयोग किया जाता है? तो साथियों इसमें पायरेक्स कांच का इस्तेमाल होता है। आगे देखिए, कैट्रामैन शब्द किससे संबंधित है? तो साथियों कैट्रामैन शब्द की बात करें तो याद रखिएगा ये किससे संबंधित है? तो एक खास तरह की छोटी नाव से। आगे देखिए, लौरिया अरेराज क्या है? सही जवाब है स्तंभ लेख। एक स्तंभ लेख का नाम है लौरिया अरेराज। आगे देखिए, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की सीमा कितने देशों से लगती है? तो इसे भी याद कर लीजिए, जम्मू कश्मीर जो केंद्र शासित प्रदेश है इसकी सीमा कितने देशों से लगती है? तो यहाँ पर सही जवाब है एक देशों से। आगे देखिए, बीजों को जल में रखे जाने पर फूल जाना खाली स्थान कहलाता है। तो ये क्या कहलाता है? तो अंतःशोषण कहलाता है, जो कि बी ऑप्शन में दिया गया है। आगे देखिए, लोकतांत्रिक सरकार के तीन अंग कौन-कौन से हैं?
सिंपल सा क्वेश्चन है, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका लोकतांत्रिक सरकार के ये तीन अंग है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किस वायसराय के कार्यकाल में भारतीयों को राय बहादुर और खान बहादुर की उपाधियां प्रदान करना प्रारंभ हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद कर लीजिए। और साथियों आप लोग डेली क्लास को अटेंड कीजिए। क्लास का टाइमिंग है डेली रात साढ़े आठ बजे से। तो यहाँ पर इसका सही जवाब है लॉर्ड लिटन वायसराय के कार्यकाल में। लॉर्ड रिपन की बात करें तो अठारह सौ इक्यासी में इसी के समय में दस के आधार पर जनगणना प्रारंभ होती है और लॉर्ड मेयो के समय में अठारह सौ बहत्तर में भारत की पहली जनगणना होती है। लॉर्ड डफरिन के समय में क्या हुआ था? तो अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है, सभी को ध्यान रखें। आगे देखिए, ब्रायोफिलम निम्नलिखित में से कौन से जड़ का उदाहरण है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है पर्ण मूल का उदाहरण है। निम्न में से कौन सा जंतु एक कोशिकीय नहीं है? चलिए उनहत्तर के लिए आंसर कीजिए फटाफट से। तो यहाँ पर इसका सही जवाब है हाइड्रा, ये एक कोशिकीय जंतु नहीं है। बाकी अमीबा, प्लाज्मोडियम, लीशमानिया, पैरामीशियम ये सभी क्या है? एक जंतु, ये एक कोशिकीय जंतु का उदाहरण है। आगे देखिए, भारत में डिडवाना, कुचामन, सरगोल और खाटू किनके नाम है? तो ये जो है लवण झील का नाम है। आगे देखिए, अंग्रेजी सरकार द्वारा किस वर्ष सूती वस्त्रों पर आयात कर को हटा लिया था? तो ये हटाया था अठारह सौ बिरासी में, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अठारह सौ बिरासी में। आगे देखिए, बियर तथा बुल शब्दों का प्रयोग किस क्षेत्र में होता है? तो ये शेयर बाजार के क्षेत्र में इन शब्दों का इस्तेमाल होता है, बियर तथा बुल। निम्नलिखित में से कौन सा अन अनिवार्य अमीनो अम्ल का उदाहरण है? तो ये हो जाएगा डी ऑप्शन, ग्लूटामिन। मस्तिष्क का, सॉरी, मस्तिष्क एक कड़ी कला द्वारा ढका होता है जिसे क्या कहते हैं? तो देखिए, मस्तिष्क जो है एक कड़ी कला द्वारा ढका होता है जिसे ड्यूरामेटर कहा जाता है। आगे देखिए, राजराजेश्वर मंदिर कहाँ पर स्थित है?
तो सिंपल सा क्वेश्चन है, राज राजेश्वर मंदिर जो है ये तंजावुर में स्थित है। आगे देखिए, राज्यसभा के सेवानिवृत्त होने वाले सदस्यों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो क्वेश्चन नंबर अट्ठासी के लिए यहाँ पर आंसर हो जाएगा, उनका कितनी भी बार पुनः मनोनयन हो सकता है, ये कथन सत्य है। रक्त में जल की मात्रा लगभग कितनी होती है? चलिए फटाफट से आप लोग आंसर करते चलिए। तो साथियों, रक्त में जल की मात्रा की बात करें तो ये लगभग 90% तक होती है। ट्रैफिक पुलिस कहते हैं, तो याद रखिएगा ट्रैफिक पुलिस गोल्जी काय को कहा जाता है। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। कोशिका का पावर हाउस पूछे माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। प्रोटीन की फैक्ट्री पूछे राइबोसोम को कहा जाता है। आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को कहा जाता है। वैदिक काल में स्वर्ण सॉरी वर्ण व्यवस्था किसने प्रतिपादित किया था? तो याद रखिएगा वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था को प्रतिपादित किया था किसने? तो याद रखना है मनु ने। विषम का चयन करें। यहाँ पर देखिए रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसको स्किप कर रहे हैं। भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए आंसर बताइए। तो याद रखिएगा राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत किया गया, जिसे आयरलैंड देश के संविधान से लिया गया है और इसे भाग चार और अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक में रखा गया है। अब यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा किस संशोधन से मिला था? तो याद रखिएगा तिहत्तरवां संशोधन से। और पंचायती राज का शुभारंभ कहाँ से हुआ था? तो राजस्थान के नागौर से। और पंचायती राज को लागू करने वाला दूसरा राज्य पूछे तो आंध्र प्रदेश, और पहला पूछे तो राजस्थान। आगे देखिए, दुलहस्ती परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो याद रखिएगा साथियों, दुलहस्ती परियोजना जो है चिनाब नदी पर स्थित है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, चिनाब नदी। चलिए आगे देखिए, 1941 में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान किन घटनाओं के कारण जर्मनी और उसके साथी राष्ट्रों की हार हुई थी? चलिए 105 के लिए आंसर बताइए।
तो यहाँ पर देखिए आंसर हो जाएगा जर्मनी का रूस पर आक्रमण और जापान का पर्ल हार्बर पर आक्रमण। तो यहाँ पे दो और चार हो जाएगा जो कि सी ऑप्शन में दिया हुआ है। चलिए यहाँ पर मिलान करना है। यहाँ पे देखिए साइंटिफिक नेम दिया गया है और यहाँ पे मनुष्य, बाघ, मोर और मेंढक है। तो मनुष्य का हो जाएगा होमो सेपियंस, आप सभी जानते हैं। बाघ का हो जाएगा पैंथ्रा टाइग्रिस, मोर का हो जाएगा आपका पावो क्रिस्टेसस और मेढक का हो जाएगा राना ट्रिगिना। मिला लीजिएगा राना टिग्रिना। भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में फैले हुए वन कौन से हैं? तो ये है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। आगे देखिए, भारतीय संविधान में प्रारंभ में मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान नहीं था। संविधान संशोधन द्वारा संविधान के किस भाग में इसका समावेश किया गया? तो ये किया गया है भाग चार ए में। और आर्टिकल की बात करें तो इक्यावन ए में। याद रखिएगा, मौलिक कर्तव्य को कब जोड़ा गया था? तो साल 1976 में, जो बयालीसवां संशोधन होता है। और किस समिति के सिफारिश पर जोड़ा गया था? तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर। वर्तमान में टोटल ग्यारह मौलिक कर्तव्य है और इसे रूस देश के संविधान से लिया गया है। ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो ब्रिटिश सम्राट सम्राट के अधीन पूछा गया है भारत का प्रथम वायसराय कौन था? सही जवाब है लॉर्ड कैनिंग। और इसी के समय में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। हमारे सौरमंडल में निम्न में से किस ग्रह के पास एक भी चंद्रमा नहीं है? और देखिए साथियों, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट से आप सभी सेशन को लाइक कीजिए। तो हमारे सौरमंडल में दो ऐसे ग्रह हैं जिनके पास एक भी चंद्रमा या फिर उपग्रह नहीं है। तो एक है बुध और दूसरा है शुक्र। याद रखिएगा, बुध ग्रह सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है और सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह पूछे बृहस्पति हो जाएगा। शुक्र ग्रह सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह और चमकीला ग्रह है। वे लोग जो मक्के को मुख्य अनाज में लेते हैं उन्हें किस प्रकार का रोग हो जाता है? तो देखिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लीजिए। तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या है? 118 का पेलाग्रा रोग हो जाता है। और ये क्वेश्चन बिहार दरोगा एग्जाम में पूछा गया था। आगे देखिए, कुट्टू का आटा प्राप्त होता है। तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या है? 119 का। तो 119 का आंसर है फैगोपायरम से। मैं समाजवादी और गणतंत्रवादी हूँ, यह कांग्रेस के एक अधिवेशन में अपने अध्यक्षीय भाषण में किसने कहा था?
तो ये कहा था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। मंदार पहाड़ी बिहार में किस जिले में स्थित है? सिंपल सा क्वेश्चन है, बांका में। भारत में वरीयता का सही क्रम चुने। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका कौन सा? तो देखिए पहले राष्ट्रपति होता है, उसके बाद उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यों के राज्यपाल, फिर भूतपूर्व राष्ट्रपति। यहाँ पर सी ऑप्शन सही दिया हुआ है। भारतीय संविधान अनकही कहानी के लेखक कौन है? चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो साथियों भारतीय संविधान अनकही कहानी के लेखक कौन है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी राम बहादुर राय। निम्नलिखित में से किस देश की मुद्रा का नाम पेसो है? सही जवाब है अर्जेंटीना देश की मुद्रा का नाम क्या है? पेसो। फुटबॉल के गेंद का वजन लगभग कितने ग्राम का होता है? चलिए ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो याद रखिएगा 450 ग्राम का होता है। इस तरह का भी क्वेश्चन एग्जाम में बनता है। इनमें से कौन सी भाषा संयुक्त राष्ट्र द्वारा मान्यता प्राप्त नहीं है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या होगा? कौन सी भाषा को मान्यता प्राप्त नहीं है? तो जर्मन भाषा को। बाकी फ्रेंच, अरबी, स्पेनिश सॉरी स्पेनिश, इन सभी भाषा को मान्यता प्राप्त है। भारत के राष्ट्रीय पक्षी का नाम सिंपल सा क्वेश्चन है, मोर है। निम्नलिखित में से किस राज्य को 2019 में केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा मिला? तो चलिए इसका आंसर बता देते हैं। इसका आंसर होगा जम्मू कश्मीर राज्य को। चलिए आगे देखिए, लेनिन का उत्तराधिकारी कौन था? तो यहाँ पर सही जवाब है स्टालिन। कार्ल मार्क्स की बात करें तो इनकी दो पुस्तक याद रखिएगा, दास कैपिटल और आ, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। ये दो पुस्तक कार्ल मार्क्स की है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। आप लोग कमेंट करके बताइए कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ पर हुआ था, यानी किस देश के रहने वाले थे। सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? तो ये कोलकाता में स्थित है। 26 नवंबर जाना जाता है, तो राष्ट्रीय विधि दिवस के रूप में 26 नवंबर जाना जाता है। दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल किस नदी पर बनाया गया है?
तो साथियों ये बनाया गया है चिनाब नदी पर। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसार कौन सा मौलिक अधिकार राज्य या उसकी इकाइयों के अलावा अन्य व्यक्तियों के खिलाफ भी लागू किया जा सकता है? तो ये आर्टिकल है 19 और 21, जो कि बी ऑप्शन में दिया गया है। जुलाई 2023 में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर है? तो भारत जो है इसमें किस स्थान पर है? तो अस्सीवां स्थान पर है। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। चलिए आगे देखिए, India's struggle for independence Gandhian era पुस्तक के लेखक कौन है? चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। सही जवाब है वी सुब्रमण्यम। ऑस्कर अवार्ड 2023 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किस अभिनेत्री ने जीता? तो ये जीता है मिशेल योह ने। वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन करने वाली पहली भारतीय लोको पायलट कौन है? तो 148 के लिए आंसर हो जाएगा सुरेखा यादव। युद्धपोत महेंद्रगिरी 1 सितंबर 2023 को लॉन्च किया गया। यह भारतीय नौसेना के प्रोजेक्ट 17 ए के तहत खाली स्थान स्टील्थ फ्रिगेट है। तो याद रखिएगा सातवां। आखिरी क्वेश्चन है, कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो ये क्या है जय वर्मा सिन्हा को। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। तो चलिए साथियों आज के लिए इतना ही। अब आप लोग कमेंट करके बताइए आज आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं, और सेशन पसंद आया हो तो जाने से पहले सेशन को लाइक और शेयर जरूर करें।